मैजिक प्रिक्स के मुताबिक हर वर्ष गुरपोब, गुरपुरब पूरे देश में मनाया जाता है, क्योंकि यह सिख धर्म का प्रमुख त्योहार है। गुरु पर्व सिख गुरु श्री गुरु नानक देव जी की जयंती है। गुरु पर्व को गुरु नानक जयंती, गुरु नानक जयंती 2022 और गुरपोब, गुरपुरब भी कहा जाता है। सिखों के पहले गुरु गुरु नानक देव जी सिख धर्म के संस्थापक हैं। हम गुरु पर्व क्यों मनाते हैं? अमर उजाला के मुताबिक इस साल 8 नवंबर को गुरु नानक देव की जयंती मनाई जा रही है। गुरु नानक देव जी का जन्म कार्तिक पूर्णिमा को पाकिस्तान में स्थित श्री ननकाना साहिब में हुआ था। गुरु नानक देव की जयंती को गुरु पर्व और प्रकाश पर्व के रूप में मनाई जाती है। गुरु पर्व पर सभी गुरुद्वारों में भजन, कीर्तन होता है और प्रभात फेरियां भी निकाली जाती हैं। गुरु नानक जयंती क्यों मनाई जाती? एबीपी न्यूज के मुताबिक गुरु नानक देव जयंती 2022 गुरु नानक जी सिख धर्म के संस्थापक और पहले सिख गुरु थे। उनका जन्म साल चौदह में कार्तिक पूर्णिमा के दिन हुआ था। इसलिए हर साल कार्तिक मास की पूर्णिमा तिथि को गुरु नानक जयंती पूरी दुनिया में मनाई जाती है। इस साल गुरु नानक जयंती 8 नवंबर को मनाई जाएगी। What is meaning of Gurpurab? Wikipedia के मुताबिक गुरु पर्व पंजाबी गुरुमुखी सिख परंपरा में एक त्योहार के आयोजन द्वारा चिन्हित एक गुरु के जन्म की सालगिरह का उत्सव है। पुराने इतिहास में संकेत मिलता है कि गुरु नानक के उत्तराधिकारी गुरुओं ने उनका जन्मदिन मनाया। गुरु नानक ने क्या उपदेश दिया था? नवभारत टाइम्स के मुताबिक गुरु नानक देव ने एक ओंकार का नारा दिया, यानी ईश्वर एक है, वो सभी जगह मौजूद है, हम सबका पिता वही है, इसलिए सबके साथ। गुरु नानक जयंती की सरकारी छुट्टी होती है क्या? एबीपी न्यूज के मुताबिक गुरु नानक जयंती की छुट्टी यानी 8 नवंबर को गुरु गुरु नानक देव के उपदेशों से हमें क्या शिक्षा मिलती है? दैनिक भास्कर के मुताबिक लाइफस्टाइल डेस्क गुरु नानक जी की तीन बड़ी शिक्षा खुशहाली से जीने का मंत्र देती हैं। ये शिक्षा है नाम जपो, किरत करो और वंड छको। गुरु नानक।